नमस्कार दोस्तों, मैं ajay singh आपका स्वागत करता हूं Exam Finisher के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छे तरीके से और ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड थी कि सर इस पे जो क्लासेस हैं आगे की कंटिन्यू कब से होंगी। जैसे Basic Maths आप लोगों ने इस पे सीखा बहुत ही अच्छे तरीके से, उसके बाद आपकी परसेंटेज की क्लास चली। अब इस पे दोस्तों आपकी सारी क्लासेस कंटिन्यू होंगी एक एक करके। परसेंटेज कंप्लीट हो चुका है, अब प्रॉफिट लॉस की आज आपकी पहली क्लास होगी, उसके बाद से next day second third fourth ऐसे क्लासेस आपकी सारे चैप्टर बाय चैप्टर चलेंगी। Maths में आप कितना हो वीक है तो टेंशन लेने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आप सभी को पता है Exam Finisher पे जो मैथ चलता है जीरो लेवल से, basic से और चैप्टर बाय चैप्टर चलता है। ये जो आपकी Maths की क्लास है आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। मैथ यहाँ पे जीरो लेवल से ही हम पढ़ा रहे हैं और आप एग्जाम में बहुत ही बेहतर करेंगे, बहुत ही अच्छा करेंगे, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर का नहीं जाने वाला है। तो यहाँ पे basic से आप लोग पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, चीजों को सीखिए, समझते हुए चलिए और कंटिन्यू करते रहिए। यहाँ पे अब आपकी पर डे video पढ़ेंगी, पर डे क्लासेस होंगी, सारी क्लासेस को आपको देखना है, अच्छे से पढ़ना है, मन लगा के तैयारी करना है। चलिए आइए देखते हैं अब जो आपकी क्लास है जैसे प्रॉफिट एंड लॉस, लाभ एवं हानि की पार्ट वन है, यानी पहला क्लास है एकदम basic से। तो चलिए पार्ट वन basic से कंप्लीट करते हैं। देखिए परसेंटेज हम पूरा कंप्लीट कर चुके हैं, आज हम स्टार्ट करेंगे लाभ और हानि, और ये है क्लास वन। तो लाभ और हानि दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आपको जो लाभ और हानि में कुछ वर्ड यूज किए जाते हैं, कुछ टर्म यूज की जाती है, उनके बारे में पहले हम आपको बताएंगे क्या होता है लाभ, क्या होता है हानि, क्या होता है क्रय मूल्य, क्या होता है विक्रय मूल्य। ये सारी चीजें हम आप लोगों को पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। अच्छे से आप लोग देखिएगा, नोट जरूर करिएगा और हम आप लोगों को पीडीएफ भी प्रोवाइड करेंगे, तो परेशान आप लोग बिल्कुल भी ना होइएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे नोट कर लीजिएगा प्रॉफिट एंड लॉस यानी कि लाभ एवं हानि, ठीक है सभी स्टूडेंट। देखिए सबसे पहले दोस्तों क्या होता है लाभ एवं हानि का आप चैप्टर कभी भी पढ़ेंगे, देखिए यानी कि लाभ एवं हानि के प्रश्न आप कभी भी सॉल्व भी करेंगे तो देखिए सबसे पहले दोस्तों क्या आता है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा। सबसे पहले क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य, ध्यान दीजिए, यानी क्रय मूल्य क्या होता है, जिस पे किसी वस्तु को, जिस मूल्य पे किसी वस्तु को खरीदा जाता है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य, यानी कि उसे जिस वस्तु यानी जिस मूल्य पे उसे बेचा जाता है वो होता है विक्रय मूल्य, ठीक है। एक होता है लाभ, अगर दोस्तों हम कम रुपए में खरीदे हैं अधिक रुपए में बेच रहे हैं तो हमें लाभ होगा। अगर दोस्तों अगर हम ज्यादा मूल्य में खरीदे हैं और कम मूल्य में बेच रहे हैं तो उस टाइम पे क्या होगा, हानि होगा, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत कैसे निकालते हैं, हानि प्रतिशत कैसे निकालते हैं, सभी चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, नोट करना है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, नोट आप लोग जरूर करिएगा, ठीक है, नोट आप लोग जरूर करिएगा। लाभ एवं हानि में जो टर्म यूज किए जाते हैं, सबसे पहले दोस्तों होता है क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, नोट जरूर करिएगा। क्रय मूल्य को दोस्तों हम कॉस्ट प्राइस भी कहते हैं, ठीक है, C O S T, cost price. सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, नोट करेंगे। कॉस्ट प्राइस को दोस्तों यानी क्रय मूल्य को हम शॉर्ट में दोस्तों ऐसे भी लिखते हैं, ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य, ठीक है, यानी कि इसको सीपी, ठीक है। देखिए जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम पूरा क्रय मूल्य ना लिखे सीपी लिखेंगे, ठीक है। सीपी मतलब क्या होगा, कॉस्ट प्राइस। सीपी मतलब क्या होगा, कॉस्ट प्राइस, यानी कि क्रय मूल्य, ठीक है। ये हो गया। दूसरा दोस्तों जो वर्ड यूज होता है वो होता है दोस्तों विक्रय मूल्य। क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट नोट जरूर करेंगे, ध्यान दीजिए। दूसरा जो होता है वो क्या होता है, विक्रय मूल्य, मतलब कि जिस वस्तु, जिस मूल्य पर वस्तु को बेचा जाए। ध्यान दीजिए, अभी हम क्लियर करेंगे, पहले ये चीज समझ लीजिए। ये होता है दोस्तों सेलिंग प्राइस। क्या होता है दोस्तों, सेलिंग प्राइस। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, ये क्या होता है दोस्तों, सेलिंग प्राइस। सभी स्टूडेंट नोट आप लोग जरूर करिए। ये आपका होता है सेलिंग प्राइस। इसे आप शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हैं, विक्रय मूल्य, ठीक है। क्या लिख सकते हैं, विक्रय मूल्य। यानी इसको अगर इंग्लिश में लिखेंगे तो हम इसे बोलेंगे एसपी, ठीक है। एसपी मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, एसपी मतलब हो जाएगा विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस, ठीक है। बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट नोट करिए। देखिए यहाँ पे अभी हम इस क्लास में थोड़ा सा धीमे चलेंगे ताकि सभी स्टूडेंट समझ सके, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों एक और इसमें शब्द यूज होता है, वो होता है दोस्तों लाभ। क्या होता है दोस्तों, लाभ। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या होता है, लाभ। लाभ को दोस्तों हम क्या लिखते हैं दोस्तों, प्रॉफिट। ध्यान दीजिए, लाभ को हम लिखते हैं दोस्तों प्रॉफिट, ठीक है। लाभ को हम क्या लिखते हैं, प्रॉफिट। इसको हम पी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। क्रय मूल्य को सीपी से यानी कॉस्ट प्राइस, विक्रय मूल्य को दोस्तों एसपी से, लाभ को प्रॉफिट यानी पी से, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों होता है हानि, ठीक है। हानि, हानि को दोस्तों हम किससे प्रदर्शित करते हैं, ध्यान दीजिए, हानि का मतलब होता है लॉस। हानि का मतलब क्या होता है, लॉस। इसको हम दोस्तों एल से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। इसको हम किससे प्रदर्शित करते हैं, एल से, ठीक है। इतना आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करते हैं। देखिए यहां पे सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो क्रय मूल्य विक्रय मूल्य नहीं लिखेंगे, हम direct CP SP profit loss ऐसे लिखेंगे, ठीक है। सभी स्टूडेंट क्या करिए, समझिए, ये पूरी कॉन्सेप्ट पहले आप लोग क्लियर करिए, तब जाके आपको बहुत अच्छा लगेगा, समझ में भी आएगा, ठीक है। अब देखिए क्या होता है दोस्तों, अब होता है एक लाभ प्रतिशत। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अब होता है क्या? लाभ प्रतिशत। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। चलिए देखिए अब होता है दोस्तों लाभ प्रतिशत, ठीक है, लाभ प्रतिशत। लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है? अगर लाभ का प्रतिशत दोस्तों आप लोगों को निकालना हो तो लाभ प्रतिशत बराबर होता है क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अभी नोट आप लोग कर लीजिएगा, क्रय मूल्य, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा। लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है? लाभ बटा, ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्रय मूल्य। जब भी कभी लाभ या हानि प्रतिशत की आपको गणना करना हो तो आप किस पे करेंगे? क्रय मूल्य पे, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटा क्या होता है दोस्तों? क्रय मूल्य गुने सौ। ध्यान दीजिए ये एक छोटा सा formula है। ये क्या है दोस्तों? एक छोटा सा formula है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आप लोग नोट जरूर करिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए और नोट जरूर करिएगा। तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है दोस्तों? लाभ बटा क्रय मूल्य गुने सौ। तो इसको दोस्तों आप ऐसे भी लिख सकते हैं, प्रॉफिट परसेंट बराबर प्रॉफिट बटे सीपी, यानी कि प्रॉफिट मतलब लाभ बटा सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य गुने सौ, ठीक है। इसको आप ऐसे भी नोट कर लीजिए, ठीक है। ये आपका क्या हो गया दोस्तों? प्रॉफिट परसेंट हो गया, ठीक है। एक होता है क्या दोस्तों? हानि। तो हानि प्रतिशत निकालना है। देखिए हानि प्रतिशत बराबर क्या होगा? सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, हानि प्रतिशत, ठीक है। हानि क्या होगा दोस्तों? सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, हानि प्रतिशत बराबर क्या होता है? हानि प्रतिशत जो भी निकालना हो उसको कहां रखेंगे? ऊपर। हानि प्रतिशत बराबर दोस्तों होता है हानि, ध्यान दीजिएगा, बटा में दोस्तों क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए क्या लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पे सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए आप लोग, गुने क्या होगा? सौ, ठीक है। हाँ, इसे भी आप लोग नोट जरूर करिएगा। इसको अगर हमें शॉर्ट में लिखना हो तो हानि को क्या लिखते हैं? लॉस। लॉस परसेंट बराबर क्या होगा? लॉस बटे सीपी, ठीक है, उसके बाद से गुने सौ, ठीक है। ये क्या होगा दोस्तों? आपका हानि प्रतिशत होगा। सभी स्टूडेंट इन दोनों फॉर्मूले को नोट करिए, ध्यान दीजिए। अभी हम आप लोगों को ध्यान दीजिए, अभी हम आप लोगों को पूरा कराएंगे। पहले जो basic कॉन्सेप्ट है ये आप लोग क्लियर करिए पूरा। ये जो आपको हम बता रहे हैं, हानि बराबर हानि प्रतिशत बराबर हानि बटा क्रय मूल्य गुने सौ, लॉस परसेंट बराबर क्या होगा? लॉस बटा सीपी गुने सौ। अब यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है, कभी भी दोस्तों लाभ या हानि प्रतिशत की गणना किस पे की जाती है? क्रय मूल्य पे। ध्यान दीजिए, प्रश्न में दोस्तों कभी कभी दे देता है कि विक्रय मूल्य पर हानि प्रतिशत की गणना करे या लाभ प्रतिशत की गणना करे, तो हम विक्रय मूल्य पे ज्ञात करेंगे। अगर नहीं दिया रहेगा और पूछेगा हानि प्रतिशत क्या होगा तो क्रय मूल्य पे गणना करेंगे, लाभ प्रतिशत क्या होगा तो क्रय मूल्य पे गणना करेंगे। लाभ और हानि की गणना दोस्तों क्या करेंगे? क्रय मूल्य पे करेंगे। अगर क्वेश्चन में दिया हो लाभ या हानि प्रतिशत की गणना विक्रय मूल्य पे कीजिए तभी हम विक्रय मूल्य पे करेंगे। अगर नहीं दिया है तो किस पे करेंगे, ध्यान दीजिएगा, किस पे करेंगे, हम क्रय मूल्य पे करेंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट इसे नोट कर लिए होंगे और समझ भी गए होंगे। ध्यान दीजिए, और हम आपको एक छोटा सा यहाँ पे बताते हैं। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा सभी स्टूडेंट। अगर दोस्तों यहाँ पे हम लिख देते हैं सीपी यानी कॉस्ट प्राइस, यहाँ पे लिख देते हैं दोस्तों एसपी सेलिंग प्राइस। अगर सीपी दोस्तों ध्यान दीजिए सौ रुपए है, ठीक है, सीपी कितना है, सौ रुपए है। सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिए, सीपी सौ रुपए है और एसपी एक सौ बीस रुपए है। समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, अच्छे से समझिए। देखिए यहाँ पे हम लिखे थे क्या दोस्तों, एसपी, ठीक है, सीपी सौ रुपए है और एसपी एक सौ बीस रुपए है। तो क्या होगा दोस्तों, हमें लाभ होगा कि हानि होगा? हम सौ रुपए के वस्तु खरीदे और एक सौ बीस रुपए में बेच दिए, तो इस दशा में हमें क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे हमें प्रॉफिट होगा। कितने रुपए का दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, बीस रुपए का। कितने रुपए का होगा दोस्तों, बीस रुपए का प्रॉफिट होगा, ठीक है। और देखिए अगर दोस्तों समझिएगा कुछ स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अगर हम सौ रुपए का खरीदे और सौ रुपए में ही बेच दिए, उस दशा में क्या होगा, जीरो, ना लाभ होगा ना हानि होगा। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, हाँ ध्यान दीजिए। देखिए सौ रुपए में क्या हुआ दोस्तों, सौ रुपए में खरीदे, सौ रुपए में बेच दिए, तो उस दशा में क्या होगा, जीरो, यानी कि न लाभ होगा न हानि होगा। अभी हम रुपए में पूछ रहे, प्रतिशत में नहीं, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए अगर दोस्तों हम सौ रुपए में खरीदे, ध्यान दीजिएगा, सौ रुपए में खरीदे, अस्सी रुपए में बेच दिए, तो यहाँ पे दोस्तों क्या होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्या होगा, हानि होगा। कितने का दोस्तों, बीस रुपए का। तो ये आपका क्या है दोस्तों, लॉस है, ध्यान दीजिए ये आपका लॉस है। यहाँ पे तो प्रॉफिट हो रहा है, यानी कहने का मतलब ये है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिएगा, जब दोस्तों हम, जब दोस्तों हम विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाएंगे, ध्यान दीजिएगा, विक्रय मूल्य यानी 120 में से 100 घटाए हैं तो क्या आया है दोस्तों, हमें प्रॉफिट मिला है, ठीक है। जब दोस्तों क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य बराबर है तो न लाभ होगा न हानि होगा। जब दोस्तों हम क्रय मूल्य में से क्या घटाए हैं दोस्तों, विक्रय मूल्य, तो उस दशा में क्या होगा, हानि होगा। कहने का मतलब यह है दोस्तों, जब कभी भी दोस्तों एसपी, देखिएगा एसपी माइनस सीपी हो तो क्या होगा दोस्तों, आपका प्रॉफिट होगा, यानी प्रॉफिट बराबर क्या होगा, एसपी माइनस सीपी, ठीक है। अगर दोस्तों ये होता सीपी यानी कॉस्ट प्राइस बड़ा होता और सेलिंग प्राइस छोटा होता, यानी कि सीपी में से हम एसपी घटाएंगे, क्रय मूल्य में से दोस्तों विक्रय मूल्य घटाएंगे, इस समय क्या होगा, लॉस होगा। अगर दोस्तों सीपी बराबर है एसपी के, तो इस दशा में क्या होगा, ना लाभ होगा ना हानि होगा, यानी जितने में खरीदे उतने में बेच दिए, इस दशा में क्या होगा, ना लाभ होगा ना हानि होगा। ये जो रहा दोस्तों ये basic कॉन्सेप्ट रहा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। और इसे जितना भी हम आप लोगों को नोट कराए हैं, ये सभी स्टूडेंट नोट जरूर करिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसे क्या करेंगे सभी स्टूडेंट, नोट जरूर कर लीजिए। सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट क्या करिए, नोट जरूर कर लीजिए। हाँ ध्यान दीजिए, जब दोस्तों एसपी बड़ा होगा तो क्या होगा, प्रॉफिट होगा। जब सीपी बड़ा होगा तो क्या होगा, लॉस होगा। जब सीपी और एसपी बराबर होगा तो न लाभ होगा न हानि होगा। ठीक है, अभी चलते हैं, ध्यान दीजिए, अभी हम यहां पे जो कर रहे थे, यहां पे हम आपको basic कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे थे। ठीक है, ये basic कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अभी हम चलेंगे लेवल जीरो पे, उसके बाद level one, level two, level three ऐसे बढ़ेंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट नोट भी कर लिए होंगे। चलिए नोट कर लिए हैं, बहुत अच्छी बात। चलिए आगे चलते हैं, अब हम डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ। ध्यान दीजिए, आपका लेवल दोस्तों हम धीरे धीरे बढ़ाएंगे। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये जो क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये आपका लेवल वन है। ध्यान दीजिए, लेवल वन नहीं, लेवल जीरो। ठीक है, क्या है, लेवल जीरो। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, लेवल जीरो है, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य इसमें आपको बताना है। सभी स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान दीजिए। और आप लोगों को बता दें दोस्तों, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है और परेशान आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं होना है। कुछ स्टूडेंट बहुत तेज भी हैं, हो सकता है कि पहला क्लास में उन्हें प्रॉब्लम हो रही हो कि सर ये क्या करा रहे हैं। तो ये इसलिए करा रहे हैं कि मैक्सिमम स्टूडेंट 90 से 95% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको जोड़ घटाना गुणा भाग भी नहीं आता है, basic चीजें नहीं आती है। तो नहीं आता है तो ये सारी चीजें सिखाना पड़ेगा और एकदम धीरे धीरे हम सिखाएंगे ताकि सभी स्टूडेंट सीख सके, अच्छे से वो भी आ जाए आप लोगों के लेवल में। देखिए लेवल आपका जीरो है। पहला क्वेश्चन कह रहा है एक वस्तु को बीस रुपए में खरीदा गया और तथा पैंतीस रुपए में बेच दिया गया, वस्तु का क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य ज्ञात करें। क्रय मूल्य तथा क्या बोल रहा है, विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब दोस्तों क्या होता है, सभी स्टूडेंट बताइए क्या होता है दोस्तों क्रय मूल्य। क्रय मूल्य क्या होता है बताइएगा। जिस पे, जिस मूल्य पे वस्तु को खरीदा गया उसे क्या बोलते हैं दोस्तों, क्रय मूल्य। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्तों बताइएगा। इंग्लिश में हम इसे शॉर्ट में क्या करेंगे, शॉर्ट में लिखेंगे सीपी, यानी कि कॉस्ट प्राइस। इसमें क्या पूछा है, क्रय मूल्य पूछा है और विक्रय मूल्य। तो देखिए बीस रुपए में खरीदा गया, जिस मूल्य में दोस्तों, यानी कि जिस किसी वस्तु को जिस मूल्य पे खरीदा जाता है उसे क्या बोलते हैं, क्रय मूल्य। यहां पे प्रतिशत में नहीं पूछा है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। बीस रुपए में खरीदा गया तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बीस रुपए क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद पूछ रहा है दोस्तों विक्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, क्या पूछा है दोस्तों, विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य मतलब विक्रय मूल्य को हम क्या बोलते हैं, सेलिंग प्राइस एसपी। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एसपी क्या होगा, पैंतीस रुपए में बेचा गया।
जिस मूल्य पे किसी वस्तु को बेचा जाता है वो क्या होता है दोस्तों? विक्रय मूल्य होता है, यानी सेलिंग प्राइस होता है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, तो सेलिंग प्राइस क्या होगा दोस्तों? पैंतीस रुपए। क्या होगा दोस्तों? थर्टी फाइव रुपए। प्रश्न में प्रॉफिट या लॉस नहीं पूछा है, ध्यान दीजिए, प्रश्न में बस आपसे क्या पूछा है, क्रय मूल्य क्या है, विक्रय मूल्य क्या है। तो क्रय मूल्य ये हो गया और विक्रय मूल्य आपका पैंतीस हो गया। प्रश्न में कुछ ये नहीं पूछा है, प्रॉफिट परसेंट वगैरह कुछ नहीं पूछा है, ठीक है। यहाँ पे अभी आपको परसेंटेज नहीं निकालना है, अभी आप लोग सीखिए क्रय मूल्य क्या होता है कि जिस, देखिएगा, जिस मूल्य पे किसी वस्तु को खरीदा जाता है यानी क्रय किया जाता है वो क्या होता है? क्रय मूल्य, सीपी यानी कॉस्ट प्राइस होता है। और जिस मूल्य पे किसी वस्तु को बेचा जाता है तो वो क्या होता है दोस्तों? विक्रय मूल्य होता है। बेचने वाला मूल्य क्या होगा? विक्रय मूल्य। खरीदने वाला मूल्य क्या होगा? क्रय मूल्य, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। अगर यहाँ पे दोस्तों प्रॉफिट पूछता, प्रॉफिट कितने का हुआ, तो बीस रुपए में खरीद के पैंतीस रुपए में बेच दिए, तो पंद्रह रुपए का क्या हो जाता? प्रॉफिट, क्योंकि यहाँ पे एसपी में से सीपी घटाते तो क्या आएगा? पंद्रह, ये प्रॉफिट होता। अभी आप यहाँ पे बस इतना ही सीखिए, ध्यान दीजिए, अभी इतना सीखिए, धीरे धीरे हम आप लोगों का लेवल आगे बढ़ाएंगे, ध्यान दीजिए। चलिए, ये भी दूसरा भी जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी जीरो लेवल का है, ध्यान दीजिएगा। धीरे धीरे हम आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे और लेवल आपका धीरे धीरे बढ़ेगा। ये भी लेवल जीरो का ही क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन है, एक दुकानदार ने एक टेबल दो सौ रुपए में खरीदता है तथा पचास रुपए लगाकर पेंट कराता है और तीन सौ रुपए में बेच देता है, तो लागत यानी कि क्रय और विक्रय मूल्य ज्ञात करें। देखिएगा, यहां पे आप लोगों को थोड़ा सा समझना होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़ लीजिए ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। एक दुकानदार ने एक टेबल दो सौ रुपए में क्या हुआ, खरीदा, तो खरीदा तो ये क्रय मूल्य होगा, ठीक है, अभी ध्यान दीजिए। लेकिन क्या हुआ है दोस्तों, इसमें पचास रुपए लगाकर पेंट कराता है, तो ये इसमें टोटल जो लागत मूल्य होगा, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, जो इसमें टोटल लागत मूल्य होगा दो सौ रुपए और पचास रुपए, ढाई सौ रुपए हो जाएगा लागत मूल्य, यानी इसका जो टोटल क्रय मूल्य होगा वो कितना हो जाएगा, ढाई सौ हो जाएगा, और विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ रुपए होगा। ध्यान दीजिएगा, कुछ स्टूडेंट यहीं पे गलती कर देते हैं, कुछ स्टूडेंट यहीं पे गलती कर देते हैं, वो बोलते हैं जिस मूल्य पे खरीदा तो वही, मैं तो बोला हूं दोस्तों खरीदा, खरीदने वाला मूल्य क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा, लेकिन टोटल जो क्रय मूल्य अभी यहाँ पे होगा, अभी यहाँ पे टोटल क्रय मूल्य निकालना है, यानी कि कहने का मतलब है लागत मूल्य, जो लागत मूल्य होता है उसे भी हम दोस्तों क्रय मूल्य ही बोलेंगे, समझिएगा, उसे भी हम क्या बोलेंगे, क्रय मूल्य, लेकिन वो होगा आपका टोटल क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए आप लोग, नोट जरूर करिएगा। क्या हुआ है दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, दो सौ रुपए में दोस्तों क्या किया है, खरीदा है, लेकिन इस पे क्या किया है, पचास रुपए लगाकर पेंट करता है, तो ये प्लस पचास हो जाएगा। यानी टोटल जो दोस्तों क्रय मूल्य होगा, यानी टोटल दोस्तों ध्यान दीजिएगा जो सीपी होगा यानी कॉस्ट प्राइस होगा वो क्या होगा, 250 होगा। यहां पे आप छोटे से एक एग्जाम्पल के तौर पे समझ सकते हैं, कोई दुकानदार है दोस्तों, कोई दुकानदार है कहीं पे जाके किसी वस्तु को खरीद के लाता है, ठीक है, तो उस वस्तु को क्या करता है, उस लाभ पे नहीं बेचता है, उस पे दोस्तों जो उसका किराया लगता है, ठीक है, लाने में किराया लगा, खर्च लगा, ठीक है, ट्रांसपोर्ट का जो भी खर्च होता है वो सभी उस वस्तु पे रख देता है, यानी कि इतना इसमें क्रय हो गया, यानी टोटल लागत इतनी है। अब उस पे क्या होगा दोस्तों, वो प्रॉफिट अपना जोड़ता है, ठीक है। आप लोग समझ सकते हैं, होशियार है, चालाक हैं आप लोग, समझदार हैं, हाँ ठीक। देखिए तो क्या होगा यहाँ पे आप लोग समझने का प्रयास करिएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से पहले सीखिए। यहाँ पे टोटल लागत क्या होगा, 250 होगा, किसी को कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, कोई भी स्टूडेंट कंफ्यूज नहीं होगा। और क्या करता है, 300 रुपए में बेच देता है, तो एसपी क्या होगा, सेलिंग प्राइस, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, सेलिंग प्राइस आपका दोस्तों क्या होगा, 300 रुपए। सीपी और एसपी उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। देखिए जब कभी भी दोस्तों किराए की बात करेगा या मेंटेनेंस की कोई बात करेगा, ध्यान दीजिए वो भी क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य में ही जुड़ जाता है। तो 250 रुपए सीपी और पेंट लगा के, पेंट लगाया है 50 रुपए का ना, तो उसके बाद 300 रुपए में बेचा है, तो एसपी क्या होगा, 300 होगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, बहुत अच्छे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आप नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं। सभी स्टूडेंट उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। यहां पर भी आपको प्रॉफिट या लॉस की गणना नहीं करना है, आगे हम आपको कराएंगे, ध्यान दीजिए, पहले आप लोग यहां पे सीखिए। चलिए ये रहा, ये रहा दोस्तों आपका लेवल वन, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये आपका लेवल वन है, ठीक है, लेवल वन है, अच्छे से समझिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, एक वस्तु को चार सौ रुपए में खरीद कर पांच सौ रुपए में बेच दिया गया, तो वस्तु पे कितने रुपए का लाभ हुआ तथा कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। क्वेश्चन इसमें दो पूछा गया है, कितना रुपए का लाभ हुआ और एक पूछा जा रहा है कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो प्रश्न सिंपल है, ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहां पे ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। एक वस्तु को चार सौ रुपए में खरीद कर, यानी खरीद गया मत दोस्तों मतलब सीपी, कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य, यहां पे क्रय मूल्य भी लिखें, बताइएगा, अभी लिख देते हैं, बाद में हम नहीं लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा। क्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य मतलब दोस्तों कॉस्ट प्राइस, हम यहां पे डायरेक्ट सीपी लिखते हैं, ठीक है। क्या है दोस्तों सीपी क्या है, सभी स्टूडेंट बताइएगा, सीपी क्या है, चार सौ रुपए में खरीद कर, सीपी क्या है दोस्तों, चार सौ रुपए है। कितना है दोस्तों सीपी, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, जो सीपी है दोस्तों आपका चार सौ रुपए है, सीपी चार सौ रुपए है। उसके बाद से पांच सौ रुपए में बेच दिया गया, यानी विक्रय मूल्य, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य दोस्तों क्या है, विक्रय मूल्य का मतलब दोस्तों क्या होता है, एसपी होता है, सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस क्या है दोस्तों? पांच सौ रुपए है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, पांच सौ रुपए है। तो पूछ रहा है वस्तु पे कितने रुपए का लाभ हुआ तथा कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो लाभ मतलब दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए, लाभ मतलब क्या होगा, लाभ दोस्तों कितने का होगा। देखिए एसपी में से विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाएंगे तो लाभ आ जाएगा। तो लाभ क्या होगा दोस्तों, 500 माइनस चार सौ, पांच सौ रुपए माइनस चार सौ रुपए यानी कि सौ रुपए का। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, लाभ क्या हुआ, सौ रुपए का। ठीक है, लाभ अगर पूछा है तो ये लाभ अगर पूछा है दोस्तों तो लाभ हो गया सौ रुपए। पहले का आंसर ये आ गया। और क्या पूछ रहा है, कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या होगा, प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होगा। अभी हम आप लोगों को बताए हैं दोस्तों, लाभ यानी कि प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। ठीक है, यही तो पूछ रहा है ना, प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या बताए थे, लाभ। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, formula जो हम आपको बताए थे, प्रॉफिट बटा में दोस्तों क्या होता है, क्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य यानी कि सीपी, ठीक है, गुने क्या होता है सौ। ठीक है, ये होता है। अब देखिए इसको हम थोड़ा सा इधर लिख देते हैं, आपको उधर लिखना है लेकिन हम इधर लिख देते हैं। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या बताए हैं, वो ये देखिए, प्रॉफिट बटा का सीपी, ठीक है, गुने सौ, यही लिखे है ना, ये यही लिखा हुआ है। ठीक है, अब आपको कुछ नहीं करना है। तो प्रॉफिट कितने का है दोस्तों, सौ का है। और यहाँ पे क्रय मूल्य दोस्तों क्या है, चार सौ रुपए है। ध्यान दीजिए, लाभ और हानि प्रतिशत की गणना किस पे की जाती है, क्रय मूल्य पे की जाती है। तो सौ बटा का दोस्तों क्या होगा, चार सौ, ये सीपी है, चार सौ है, गुने क्या होगा दोस्तों आपका सौ होगा। ठीक है, कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। ये देखिए सौ से चार सौ कटेगा चार बार में, और चार से सौ कटेगा पच्चीस चौको सौ होता है, आप चाहे तो चार दूना के आठ और चार पच्चे बीस, यानी कि दोस्तों प्रॉफिट जो आपका परसेंट होगा वो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव, यानी पच्चीस परसेंट बोल सकते हैं। ठीक है, प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों, पच्चीस परसेंट, आंसर यही आपका होगा पच्चीस परसेंट। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का पच्चीस परसेंट आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे। ध्यान दीजिए, यहां पे हम इसलिए लिख रहे हैं ताकि स्टूडेंट समझ सके। कुछ स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि सर फास्ट करिए, ठीक है, तो फास्ट यहाँ पे अभी नहीं चलेगा, फास्ट चलेगा अगले क्लास में, परेशान बिल्कुल भी ना होइए, क्योंकि कुछ स्टूडेंट, कुछ क्या मैक्सिमम स्टूडेंट बहुत वीक हैं, उन्हें क्या होगा सिखाना पड़ेगा, यहाँ पे नहीं सीखेंगे तो आगे चल के बहुत दिक्कत होगी, तो हम समझ सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, basic से चल रहे हैं ताकि सभी स्टूडेंट अच्छे से सीख सके। बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ, बहुत अच्छे, ध्यान दीजिए, पहले सीखिए, पहला जो पार्ट है ध्यान दीजिए, पहला पार्ट जो तेज स्टूडेंट हैं उनके लिए बोरिंग हो सकता है, बोर हो जाएंगे, तो परेशान ना होइएगा, दूसरे पार्ट में आपको भी अच्छा लगने लगेगा, ध्यान दीजिएगा। चलिए अब हम चलते हैं आगे, ध्यान दीजिए, लेवल वन आप देख लिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए एक और है, लेवल वन में ही ये भी आएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, लेवल वन में भी आपका ये भी आएगा। क्वेश्चन चौथा, एक व्यापारी ने एक वस्तु अस्सी रुपए में खरीदी और नब्बे रुपए में बेच दी, उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? तो अब देखिए, अब यहाँ पे हम पूरा पूरा नहीं लिखेंगे, यानी एक वस्तु को कितने रुपए में खरीदी दोस्तों, अस्सी रुपए में। सीपी दोस्तों क्या है, यानी क्रय मूल्य क्या है, अस्सी रुपए। विक्रय मूल्य यानी एसपी दोस्तों क्या है बताइएगा, नब्बे रुपए। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, अस्सी में खरीदा नब्बे में बेचा, तो क्या हुआ दोस्तों, उसे लाभ हुआ, और लाभ का प्रतिशत पूछ रहा है, तो प्रॉफिट बराबर क्या होगा दोस्तों, नब्बे में से अस्सी घटाएंगे दस रुपए, प्रॉफिट ये हुआ। लेकिन हमसे प्रॉफिट नहीं पूछ रहा है, प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है, तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होता है, सभी स्टूडेंट बताइए, प्रॉफिट बटे का सीपी गुने सौ, यही होता है। तो देखिए प्रॉफिट कितने का हुआ, दस का हुआ। प्रॉफिट परसेंट दो, यानी ये क्रय मूल्य सीपी क्या है दोस्तों, अस्सी रुपए है, दस बटा अस्सी गुने आपको क्या करना है दोस्तों, सौ। प्रॉफिट परसेंट ही तो बताना है ना, प्रॉफिट परसेंट बताना है, तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड, कुछ स्टूडेंट सही जा रहे हैं। तो दस दहा में सौ बटा आठ, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सौ बटा आठ। अब सौ बटा आठ को बहुत स्टूडेंट नहीं बदल पाएंगे, साढ़े बारह परसेंट होगा। तो कैसे होगा, अभी यहाँ पे थोड़ा सा सीख लीजिए। सौ बटा आठ का मतलब होता है सौ को आठ से भाग करना, तो आठ एकम क्या होगा, आठ, दस में से आठ जा दो, और ये होगा जीरो, फिर आठ दुना के सोलह हो जाएगा, और यहाँ पे चार होगा, दशमलव लगाएंगे तो जीरो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आठ पच्चे क्या हो जाएगा दोस्तों, चालीस हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े बारह परसेंट, ठीक है, बारह दशमलव पांच परसेंट। क्या पूछा था दोस्तों, लाभ प्रतिशत पूछा था, तो साढ़े बारह परसेंट यानी बारह दशमलव पांच परसेंट होगा, ठीक है। बारह दशमलव पांच परसेंट जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ध्यान दीजिए, तो ये हम आपको पूरा यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके। नहीं एक्सप्लेन करते तो आप यहीं पे कर लेते। अस्सी रुपए में खरीदा, नब्बे रुपए में बेच दिया, दस रुपए का लाभ हुआ। किस पे लाभ हो रहा है, अस्सी रुपए यानी क्रय मूल्य दस बटा अस्सी गुने सौ, ठीक है, जीरो से जीरो यानी सौ बटा का आठ यानी कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। आप डायरेक्ट चाहते तो यहाँ पे आंसर दे सकते, लेकिन हम ये इसलिए लिखे हैं ताकि आप लोग समझ सके। basic से हम इसलिए यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि सभी स्टूडेंट समझ सके, यहाँ पे ये समझ सके क्रय मूल्य क्या होता है, विक्रय मूल्य क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉफिट पूछता तो 10 बोलते, लेकिन प्रॉफिट परसेंट पूछा है तो हम ऐसे निकाले। बहुत अच्छे, वेरी गुड, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, आगे चलते हैं। अगला देखिएगा आप लोग, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए और नोट आप लोग जरूर करिएगा, ध्यान दीजिएगा, नोट आप लोग जरूर करिए। हाँ ध्यान दीजिए, अभी हम क्या निकाले थे, प्रॉफिट परसेंट, सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, उम्मीद कर रहे हैं आप लोगों को अच्छा भी लग रहा होगा। अब यहाँ पे हम चलेंगे लेवल टू, ध्यान दीजिएगा ये आपका लेवल टू है। सभी स्टूडेंट धीरे धीरे समझिए, लेवल हम धीरे धीरे बढ़ाएंगे ताकि आप लोगों को समझ में आए। यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले प्रॉफिट और प्रॉफिट परसेंट निकाले, अब लॉस और लॉस परसेंट निकालेंगे, हानि और हानि प्रतिशत निकालेंगे। कहने का मतलब यह है, ध्यान दीजिए, एक वस्तु को दो सौ रुपए में खरीद कर एक सौ पचास रुपए में बेच दिया गया, तो वस्तु पे कितने रुपए का हानि हुआ तथा कितने प्रतिशत का हानि हुआ। तो ध्यान दीजिए, ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्या है दोस्तों, दो सौ रुपए में खरीदा गया है, यानी कि क्रय मूल्य सीपी कॉस्ट प्राइस क्या है दोस्तों, दो सौ रुपए है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, कितना है दोस्तों, दो सौ रुपए है, ठीक है। और एक सौ पचास रुपए में बेचा गया है, यानी क्या है दोस्तों, एसपी विक्रय मूल्य क्या है दोस्तों बताइएगा, 150, एक सौ पचास रुपए है। अब बताइए दो सौ रुपए में आप कोई वस्तु खरीदे, सिंपल भाषा में समझिए, एक सौ पचास रुपए में बेच देंगे तो क्या आप, क्या आपको लाभ होगा या हानि होगा? देखिए विक्रय मूल्य क्या है, छोटा है क्रय मूल्य से। सिंपल भाषा में आप ये समझिए, दो सौ रुपए में खरीदे, एक सौ पचास में बेच दिए तो क्या होगा, हानि होगा, यानी क्या होगा, लॉस होगा। तो लॉस कितने का होगा दोस्तों, 200 माइनस, ध्यान दीजिए 200 माइनस 150, मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों बताइएगा, लॉस क्या हो जाएगा, 200 में से 150 घटाएंगे तो क्या होगा, 50। यानी ये पूछा है दोस्तों वस्तु पे कितने रुपए का हानि हुआ, तो हानि दोस्तों पचास रुपए, पहले का आंसर आ गया पचास रुपए। अब पूछ रहा है दोस्तों कितने प्रतिशत का हानि हुआ, प्रतिशत हानि यानी लॉस परसेंट पूछ रहा है। तो लॉस परसेंट बराबर क्या होता है दोस्तों, लॉस बटा सीपी, ध्यान दीजिए इंटू हंड्रेड, यही होता है ना, ध्यान दीजिए। तो आप इसको यहां पे कर सकते हैं, पचास का हानि हुआ, क्रय मूल्य दोस्तों क्या है दो सौ, तो पचास बटा दो सौ गुने क्या होगा दोस्तों आपका सौ, पचास बटा दो सौ गुने सौ आप इसको कटा सकते हैं। तो यहां पे हम लिख देते हैं दोस्तों लॉस परसेंट बराबर पचास बटा दो सौ गुने सौ, ठीक है। तो पचास चौको दो सौ, चार से कटाएंगे तो पच्चीस बार में, ठीक है, क्या होगा पच्चीस परसेंट। लॉस परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों ट्वेंटी फाइव परसेंट, ये परसेंट में है, ठीक है, बहुत अच्छे, ट्वेंटी फाइव परसेंट का लॉस।
हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ये आपका पहले का आंसर रहा। लॉस कितने का हुआ? 50 का। लॉस परसेंट क्या हुआ दोस्तों? 25 परसेंट। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है 50, 25, और ये एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ रहे होंगे और आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। ठीक है, हाँ, तो ये आपका लेवल टू रहा। ठीक है, आप चाहते तो यहाँ पे डायरेक्ट भी कर सकते थे, या कि लॉस कितने का हुआ? 50 का हुआ, तो पहले का आंसर 50, और लॉस परसेंट यानी हानि प्रतिशत पूछ रहे हैं तो 50 का हानि हुआ, क्रय मूल्य क्या है? 200 गुने 100। ठीक है, तो 50 चौको 200, 4 से कटाएंगे तो ये 25 बार में, यानी 25 परसेंट लॉस परसेंट 25 परसेंट। ठीक है, तो आप इतना कर सकते थे, इतना हम इसलिए लिख रहे हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ सके। ठीक है, इसलिए हम ये इतना लिखें। चलिए आगे चलते हैं, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, प्रश्नों को नोट जरूर करिए। चलिए आगे देखिए, अगला आपका है लेवल टू का ही है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। ये भी जो क्वेश्चन है दोस्तों लेवल टू का है। ठीक है, ध्यान दीजिए, लेवल टू का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, एक कॉपी को पांच रुपए में खरीद कर तीन रुपए में बेच दिया गया, तो कितने रुपए का हानि हुआ तथा कितने प्रतिशत का हानि हुआ? टेस्ट के तौर पे है, आप लोग भी सॉल्व करते रहिए, साथ में कॉपी पेन लेके बैठे हैं तो। यहाँ पे क्या दिया हुआ है दोस्तों, एक कॉपी को पांच रुपए में खरीद कर, यानी खरीद कर मतलब क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस मतलब सीपी। क्या है दोस्तों, सीपी क्या है, पांच रुपए है। क्या है दोस्तों, सीपी पांच रुपए है और तीन रुपए में बेच दिया गया मतलब सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य। ध्यान दीजिएगा क्या है दोस्तों, मतलब एसपी क्या है दोस्तों, तीन रुपए है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या है, तीन रुपए है। तो इस दशा में क्या होगा, अगर आप कोई वस्तु पांच रुपए में खरीद रहे हैं और तीन रुपए में बेच दे रहे हैं तो क्या होगा आप को दोस्तों, लाभ होगा कि हानि होगा? इस दशा में सदैव हानि होगा, क्योंकि सीपी बड़ा है और एसपी छोटा है, तो क्या होता है दोस्तों, हानि होता है। आप सिंपल भाषा में सोच सकते हैं, पांच रुपए में खरीदे, तीन रुपए में बेच दिए, तो क्या होगा यहाँ पे आपको हानि होगा, यानी लॉस होगा। लॉस कितने का होगा दोस्तों, फाइव माइनस थ्री, मतलब दोस्तों लॉस क्या होगा आपको दोस्तों बताइएगा, लॉस बराबर क्या होगा, टू, पांच में से तीन घटाएंगे दो। तो हानि जो पूछ रहा है दोस्तों कितने रुपए का हानि हुआ, तो दो रुपए का। और पूछ रहा है कितने प्रतिशत का हानि हुआ, तो लॉस परसेंट निकालेंगे। लॉस परसेंट बराबर क्या होता है दोस्तों बताइएगा सभी स्टूडेंट, लॉस बटा का सीपी। सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, गुने क्या होता है सौ। ये क्या होता है, लॉस परसेंट का formula होता है। ठीक है, प्रॉफिट परसेंट के लिए प्रॉफिट बटे सीपी इंटू हंड्रेड होता है। ठीक है, अब ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। तो देखिए लॉस परसेंट हमें बताना था, तो लॉस परसेंट बराबर लॉस यानी दो रुपए का लॉस हुआ। सीपी दोस्तों क्या है, क्रय मूल्य क्या है, पांच, यानी पांच रुपए पे दो रुपए का हानि होता है, तो दो बटा पांच गुने क्या करेंगे दोस्तों, सौ करेंगे। ठीक है, अब देखिए पांच से सौ कटेगा, पांच दूना के दस और ये जीरो बीस, बीस दूना के चालीस, क्या होगा दोस्तों, बीस दूना के चालीस। लॉस परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, सभी स्टूडेंट बताइएगा, लॉस परसेंट बराबर क्या होगा, चालीस परसेंट।
क्या हो जाएगा? 40 परसेंट। आप परसेंट लिख सकते हैं, लॉस बराबर 40 परसेंट। वेरी गुड, बहुत अच्छे। दो और 40 जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, ठीक है। लॉस परसेंट क्या होगा? 40 परसेंट, ठीक है, हाँ 40 परसेंट, वेरी गुड, बहुत अच्छे। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। इसको देखिए, इतना हम इसलिए समझा रहे हैं ताकि आप लोगों को दिमाग में बैठ जाए क्रय मूल्य क्या होता है, विक्रय मूल्य क्या होता है, लॉस क्या होता है, लॉस परसेंट क्या होता है। इसलिए हम इसको बार बार लिख रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके। बार बार लिखने की इसमें कोई जरूरत नहीं है। आप यहीं पे देखते, पांच रुपए में खरीदा, तीन रुपए में बेच दिया, तो इसे लॉस कितने का हो गया दोस्तों? दो रुपए का हो गया। और लॉस परसेंट क्या होगा दोस्तों? दो का, दो का हो रहा है लॉस परसेंट, यानी कि दो, और क्रय मूल्य क्या है दोस्तों? पांच, और गुने आप करेंगे सौ, ठीक है, तो पांच बीस से सौ होता है, यानी पांच दूना दस, जीरो, बीस दूना के चालीस, तो लॉस परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा? चालीस परसेंट। ये आंसर हो जाएगा। यहीं पे आप चाहते तो कर लेते, ठीक है, यहीं पे, लेकिन ये चीज आप नोट करिएगा अगर आपको basic से पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, सीख रहे हैं तो, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, बहुत अच्छे। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए सभी स्टूडेंट, आगे देखिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा, नोट आप लोग करिएगा, ठीक है। अब चलिए लेवल आपका थोड़ा सा बढ़ाते हैं, लेवल आपका थोड़ा सा बढ़ाते हैं, लेवल थ्री में चलिए। किसमें दोस्तों? लेवल थ्री। लेवल जीरो हम आपको कराएं, लेवल वन, लेवल टू हो गया, अब लेवल थ्री। धीरे धीरे आपकी लेवल हम बढ़ाएंगे, ठीक है। अभी जब आप दोस्तों लेवल टेन, इलेवन, ट्वेल्व, यानी कि हम थ्री फोर के बाद आगे आपको बढ़ा देंगे तो लेवल टेन, ट्वेंटी, टेन, ट्वेल्व, उसके बाद से ट्वेंटी तक जाएगा, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, आपको समस्या नहीं होगी, तब आप एकदम अच्छे से धड़ल्ले से क्वेश्चन को सॉल्व करने लगेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए है, एक वस्तु चालीस रुपए में खरीदी गई तथा बीस परसेंट के लाभ पर बेच दी गई, तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। क्या पूछ रहा है दोस्तों? चालीस रुपए में खरीदी गई, बीस परसेंट के लाभ पर बेच दी गई, वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। यहां पे हम आपका थोड़ा सा लेवल बढ़ा रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहां पे ध्यान दीजिए। वस्तु को कितने रुपए में खरीदी गई दोस्तों? चालीस रुपए में। सीपी दोस्तों इसका क्या है? चालीस रुपए है, ठीक है। और यहां पे क्या करा, बीस परसेंट के लाभ पे बेचा गया। प्रॉफिट परसेंट दोस्तों क्या है? बीस परसेंट है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। तो पूछ रहा है वस्तु का विक्रय मूल्य कितने रुपए में बेचा गया, तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, परसेंटेज में हम आपको बताए हैं, चालीस का आप बीस परसेंट निकाल लीजिए, चालीस का बीस परसेंट निकाल लीजिए, तो चालीस का बीस परसेंट दोस्तों क्या होगा बताइएगा, चार दूना के आठ रुपए होगा। यानी दोस्तों इसमें समझिएगा सभी स्टूडेंट, एसपी इसका क्या होगा दोस्तों बताइए, यहां पे सीपी चालीस है, ध्यान दीजिएगा, और इस पे प्रॉफिट क्या है दोस्तों, विक्रय मूल्य में क्या होगा, इसमें प्रॉफिट हो रहा है ना, प्लस प्रॉफिट आठ, एसपी क्या हो जाएगा दोस्तों फोर्टी एट।
एसपी क्या हो जाएगा? 48, अड़तालीस रुपए। विक्रय मूल्य क्या होगा? अड़तालीस रुपए। ये रुपए में है, परसेंटेज में भी कुछ स्टूडेंट सोच सकते हैं, परसेंटेज में नहीं है, अड़तालीस रुपए है। यहाँ विक्रय मूल्य पूछा है, प्रतिशत नहीं पूछा है। कुछ स्टूडेंट प्रतिशत में जवाब दे रहे हैं, ठीक है, प्रतिशत में नहीं होगा। क्या होगा विक्रय मूल्य? अड़तालीस रुपए। ये तो रहा दोस्तों basic चीज आपको, लेकिन ऐसे नहीं करना है। आगे प्रश्न में आपको ऐसे नहीं करना है, प्रश्न में आगे आपको कैसे सॉल्व करना है ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे एक छोटा सा हम आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, ध्यान दीजिए। जब कभी भी दोस्तों ध्यान दीजिए, जब कभी भी दोस्तों लाभ बोलेगा, प्रतिशत में लाभ बोलेगा तो उसमें सौ में जोड़ के लिखेंगे डायरेक्ट निकालने के लिए। हानि बोलेगा उसे सौ से घटा के लिखेंगे, ठीक है। समझिए कैसे लिखेंगे हम आपको बता रहे हैं। इसमें क्या पूछ रहा है? विक्रय मूल्य पूछ रहा है, तो चालीस रुपए क्या है दोस्तों उसका क्रय मूल्य है। बीस परसेंट के लाभ पे पूछ रहा है दोस्तों, बीस परसेंट लाभ पर बेच रहा है और विक्रय मूल्य पूछ रहा है। तो बीस परसेंट लाभ का मतलब दोस्तों होगा डायरेक्ट चालीस का एक सौ बीस परसेंट। अगर 20 परसेंट हानि पूछता तो डायरेक्ट आप बोलते 40 का 80 परसेंट, यानी जो भी प्रतिशत लाभ या हानि होगा उसको हम क्या करेंगे, 100 में जोड़ के या 100 में घटा के लिखेंगे। जोड़ेंगे किसे? लाभ को 100 में जोड़ के लिखेंगे, हानि को 100 से घटा के लिखेंगे। समझिएगा क्वेश्चन पे 20 परसेंट लाभ बोल रहा है तो गुने क्या करेंगे, 120 बटा सौ, यानी डायरेक्ट 120 परसेंट निकालेंगे, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए दो जीरो है नीचे, दो जीरो ऊपर, बारह चौक क्या हो जाएगा अड़तालीस, तो उसका विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा अड़तालीस रुपए हो जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पे लाभ ना दे के दोस्तों हानि देता, लाभ ना दे के हानि देता तो हम कैसे निकालते बताइएगा। लाभ ना दे के हानि देता तो क्या करते, चालीस रुपए तो उसका दोस्तों खरे मूल्य है, खरीदा है चालीस रुपए में, हानि बोलता तो सौ में से बीस घटाएंगे, डायरेक्ट आप इसका क्या निकालते दोस्तों अस्सी परसेंट निकालते, ठीक है। तो जीरो से जीरो, दो जीरो से क्या होगा, दो जीरो कैंसिल, चार बटे बत्तीस। ये क्या हो जाता दोस्तों, अगर इसमें बीस परसेंट की हानि होता तो इसका विक्रय मूल्य क्या होता, बत्तीस रुपए होता, ठीक है। ये चीज सीखिए, आप डायरेक्ट निकालना सीखिए, ये नहीं कि आप इसमें परसेंटेज निकाल के और आठ रुपए निकाल के जोड़ के अड़तालीस करेंगे, नहीं, ये बच्चों वाला हो गया, ठीक है। यहाँ पे अब आपका लेवल धीरे धीरे बढ़ रहा है तो आप सभी स्टूडेंट डायरेक्ट निकालना भी सीखिए, ठीक है। डायरेक्ट निकालना आपको सीखना पड़ेगा, डायरेक्ट निकालना सीखेंगे तो तुरंत आप दोस्तों दिमाग में ही इसको सॉल्व कर लेते, दिमाग में ही आप इसको सॉल्व कर लेते, आपको इतना लिखने की जरूरत नहीं होती। ध्यान दीजिए, बीस परसेंट लाभ मतलब एक सौ बीस, एक सौ बीस गुने चालीस बटा सौ यही होता है ना, जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी कि समझिएगा सभी स्टूडेंट बारह चौक अड़तालीस, डायरेक्ट बोलते हैं अड़तालीस, ठीक है? डायरेक्ट आप बोलते हैं चालीस गुने एक सौ बीस बटा सौ, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, बारह चौक अड़तालीस। विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? अड़तालीस हो जाएगा। हाँ अड़तालीस परसेंट नहीं, अड़तालीस, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी स्टूडेंट एकदम सही है, समझदार हैं, आप लोग समझ रहे हैं, ठीक है। चलिए, ये डायरेक्ट वाला, ये वाला आप लोग समझिएगा, ये जो हम आपको सेकंड मेथड बताए हैं ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग सीखिए। ये तो basic रहा, हम आप लोग को सिखा दिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिएगा, लेवल आपका धीरे धीरे बढ़ेगा, परेशान आप लोगों को नहीं होना है, अच्छे से देखिए। हाँ, ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है, तो इसमें आपको basic से नहीं लगाना है, डायरेक्ट बताना है। एक वस्तु 450 रुपए में खरीदी गई, यदि उसे 10% लाभ में बेचा गया तो उसे कितने रुपए का लाभ हुआ तथा उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। यहां पे क्या करना है आपको, दोनों निकालना है। यहां पे क्या निकालना है, दोनों, क्योंकि ये पूछा है कितने रुपए का लाभ हुआ और तथा उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। विक्रय मूल्य के लिए तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं, और इसमें पूछ रहा है कितने रुपए का लाभ हुआ, तो 10% का लाभ हुआ है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, यहां पे कितने रुपए में खरीदा गया है दोस्तों, सीपी क्या है, अच्छे से समझिए। सीपी दोस्तों क्या है, 450 रुपए है, ठीक है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये रुपए में है, ये रुपए में है, अच्छा से लिख देते हैं। देखिए सीपी दोस्तों क्या है, सीपी क्या है, 450 रुपए है, ठीक है। और 10% लाभ, प्रॉफिट क्या है दोस्तों, प्रॉफिट परसेंट क्या है दोस्तों, 10%, यही है ना, प्रॉफिट परसेंट 10%। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, तो पूछ रहा है तो उसे कितने रुपए का लाभ हुआ, तो 450 का 10% यही तो लाभ होगा, बताइएगा प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों, 450 का 10% प्रॉफिट सिर्फ निकालना है, तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों। प्रॉफिट बराबर क्या होगा दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, प्रॉफिट बराबर क्या होगा, 450 का क्या निकालना है दोस्तों, 10%, 10% मतलब 10 बटा सौ, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पे दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तो प्रॉफिट कितने का हुआ दोस्तों, 45। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, कितने का हुआ, 45। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, प्रॉफिट कितने का हो गया दोस्तों, प्रॉफिट सिर्फ बताना हो तो 45 रुपीस, 45 रुपए का लाभ हुआ। पूछ रहा है उसका विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य मतलब ये जुड़ जाएगा 450 में। एसपी क्या होगा दोस्तों, इसमें 10% का लाभ भी जोड़े तो क्या हो जाएगा, 450। सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, ये रुपए में आपका 450 प्लस कितना, 45 रुपीज, ठीक है। तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा बताइएगा, 45 रुपए जब इसमें जोड़ देंगे तो 495।
ये आपका आंसर हो जाएगा। एक प्रॉफिट होगा और एक क्या होगा, विक्रय मूल्य होगा। हाँ बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट उम्मीद कर रहे हैं समझ रहे हैं, समझने का प्रयास करिए, ध्यान दीजिए। आप चाहते तो दोस्तों यहाँ पे इसका दोस्तों 10 परसेंट निकालते तो 45 कितने रुपए का लाभ हुआ, 45 रुपए का। विक्रय मूल्य अगर डायरेक्ट पूछता तो क्या करते दोस्तों, डायरेक्ट अगर एसपी आपको निकालना होता तो 450 का क्या करते, 10 परसेंट का लाभ है तो मतलब 110 बटा सौ, यही तो करते, इसी को तो करते। 10 परसेंट का लाभ अगर पूछता विक्रय मूल्य, दो जीरो है दो जीरो कैंसिल, 45 गुने दोस्तों 11, 45 दहा में 450 और 45 495, 495, ये डायरेक्ट विक्रय मूल्य इससे निकाल लेते। लेकिन इसमें पूछा था क्या दोस्तों, प्रॉफिट पूछा था, तो प्रॉफिट के लिए 450 का 10 परसेंट निकालिए 45 रुपए और इसमें जोड़ दिए तो टोटल ये विक्रय मूल्य। हम्म बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद कर रहे हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं। हाँ ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। क्रय मूल्य क्या है, क्रय मूल्य क्या है 450, विक्रय मूल्य चार सौ पंचानवे, क्योंकि 10 परसेंट का क्या है दोस्तों इसमें प्रॉफिट है, तो 450 का 10 परसेंट यहाँ पे हम निकाले हैं 45 रुपए, यही 45 रुपए इसमें जोड़ दिए हैं तो चार सौ पंचानवे रुपए आ गया। बहुत अच्छे, उम्मीद करें आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। डायरेक्ट सेलिंग प्राइस निकालने के लिए 450 का 110 परसेंट निकाल दिए, तुरंत ये भी आ गया। आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते थे, लेकिन इसमें लाभ भी पूछा था तो इसलिए हम 10 परसेंट निकाले। ठीक है, समझ आ गया होगा आप लोगों को, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। इसमें ज्यादा कुछ नहीं था, 10 परसेंट निकाल दिए हैं तो प्रॉफिट आ गया है ना 45। ठीक है, हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट आप लोग जरूर करिए, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन ये है, एक वस्तु साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ प्राप्त होता है, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। ध्यान दीजिए, ये जो है दोस्तों इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, question number nine important type का क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, इसका आंसर आप लोग भी देने का प्रयास करेंगे। एक वस्तु को दोस्तों साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ प्राप्त होता है, वस्तु का क्रय मूल्य पूछ रहा है, क्या होगा? ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य मतलब हंड्रेड परसेंट का मान पूछ रहा है और यहां बोल रहा है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, साठ रुपए में बेचने पे क्या होता है, बीस परसेंट का लाभ होता है, यानी ये एक सौ बीस परसेंट क्या है दोस्तों, साठ के बराबर है। ऐसे सीखिए आप लोग, सीखिए यहाँ पे सभी स्टूडेंट, एक सौ बीस परसेंट क्या है, यहां क्या बोल रहा है, बीस परसेंट का लाभ होता है। कब होता है दोस्तों, जब साठ रुपए में बेचता है, यही तो कह रहे हैं, एक वस्तु को साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ होता है। तो ध्यान दीजिएगा, और वस्तु का क्रय मूल्य पूछा है, यानी कि एक सौ बीस परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, साठ रुपए।
और वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब दोस्तों हंड्रेड परसेंट का मान पूछा है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों बताइएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, लेकिन आंसर आप लोगों का भी क्या हो रहा है, गलत आ रहा है मैक्सिमम स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा, साठ बटा का एक सौ बीस, क्रय मूल्य के लिए हंड्रेड परसेंट निकालेंगे, ठीक है, कुछ नहीं, साठ दुना के एक सौ बीस, दो से दोस्तों क्या होगा, कटेगा, क्या होगा, पचास, यानी हंड्रेड परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, पचास रुपए। ये हंड्रेड परसेंट जो दोस्तों है ये आपका क्या है, सीपी है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट मतलब सीपी, ठीक है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आंसर आप लोगों का गलत आ रहा है, नहीं समझ पाए यहाँ पे। हाँ क्या होगा, पचास रुपए होगा। यहाँ पे समझिए, साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ होता है, यानी इसमें बीस परसेंट का लाभ भी है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, इसमें क्या है, बीस परसेंट लाभ भी है, तो बीस परसेंट लाभ का मतलब क्या होता है, एक सौ बीस परसेंट। एक सौ बीस परसेंट क्या है दोस्तों, साठ है, तो सौ परसेंट मतलब सीपी बताना है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर साठ बटा एक सौ बीस, सीपी बताना है तो गुने सौ, तो साठ दुना के एक सौ बीस, दो से पचास, पचास रुपए क्या होगा दोस्तों, इसका क्या होगा, क्रय मूल्य होगा। हाँ पचास रुपए, ये रुपए में है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये रुपए में है, आप समझ में आ रहा होगा। एक बार प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, इसीलिए तो कहते हैं ध्यान से पढ़िए। एक वस्तु को साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ प्राप्त होता है, यानी कि साठ रुपए में बीस परसेंट लाभ भी है, तो एक सौ बीस परसेंट बराबर क्या है, साठ रुपए है। तो वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कभी भी निकालना हो तो क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट मतलब ये सीपी निकाले हैं, तो साठ बटा का एक सौ बीस गुने सौ, गुने सौ मतलब सीपी, ठीक है। तो ये साठ गुना के एक सौ बीस, दो से सौ कटा पचास रुपए, पचास रुपए आंसर होगा, पचास परसेंट नहीं पचास रुपए। हाँ पचास रुपए जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, सीखिए, यही चीज सीखना है, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट को अभी तक आसान लग रहा था जब हम basic कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे थे, जब basic कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं रहेगा तो आसान आपको कैसे लगेगा। Basic कॉन्सेप्ट क्लियर करिएगा, अगर आप उसको छोड़े हैं, स्किप किए हैं, तो उसे आप जरूर पढ़िएगा, समझिएगा, उसे उसे ही आपको सीखना है। अगर वो सीख गए तो आपका दोस्तों प्रॉफिट एंड लॉस पे पूरा कमांड हो जाएगा। और परसेंटेज के बाद हम इसलिए करा रहे हैं क्योंकि परसेंटेज में हमें ये सारी चीजें आपको निकाल ना सिखा चुके हैं। 120 परसेंट बराबर 60 तो 100 परसेंट बराबर क्या होगा? 60 बटे एक सौ बीस गुने सौ, ठीक है। तो परसेंटेज वाला ध्यान दीजिए, परसेंटेज वाला भी चैप्टर आप लोग पूरा कंफर्म जरूर कर लीजिएगा, अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए ध्यान दीजिए, अब आगे चलते हैं। अब हम डायरेक्ट चलेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों को सीपीएसपी नहीं निकालना, सीपीएसपी निकालेंगे कंफ्यूज होंगे, सीपीएसपी नहीं निकालना है। देखिए आगे देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, डायरेक्ट करना है। यहाँ पे सीपी और एसपी कुछ नहीं निकालना है, ध्यान दीजिएगा। रामलाल ने 12% लाभ लेकर अपने घोड़े को 616 रुपए में बेच डाला। घोड़े का क्रय मूल्य क्या था? क्रय मूल्य पूछ रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य पूछ रहा है मतलब सीपी, ध्यान दीजिए क्या पूछ रहा है, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य का मतलब दोस्तों क्या होता है? सीपी। सीपी का मतलब क्या होता है? ध्यान दीजिएगा, 100% इसका मूल्य, ये पूछ रहा है, यही तो पूछ रहा है ना, ध्यान दीजिए। तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, लेवल आपका धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, ध्यान दीजिएगा। रामलाल ने 12% लाभ लेकर अपने घोड़े को 616 रुपए में बेचा है। 12% लाभ का मतलब क्या होता है दोस्तों? 112%। आपको अब ऐसे सीखना है। 12% हानि पूछता बताता तो क्या करते दोस्तों, 100 में से घटा के लिखते। अभी हम आप लोगों को बताए हैं पिछले क्वेश्चन में, लाभ को 100 में जोड़ के लिखेंगे, हानि को 100 में घटा के लिखेंगे। तो कहने का मतलब यह है दोस्तों, 12% लाभ लेकर बेचा है, मतलब क्या दोस्तों, क्रय मूल्य पे 12% अधिक किया तो विक्रय मूल्य 616 हुआ, ठीक है, यानी कि 112% है, ठीक है। 112% किसके बराबर है दोस्तों, 616 रुपए के, ठीक है। तो पूछ क्या रहा है दोस्तों, क्रय मूल्य पूछ रहा है। क्रय मूल्य मतलब सीपी, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, 100%। ये क्या होता है दोस्तों, ये होता है आपका सीपी, मतलब कि क्रय मूल्य, ये होता है। ये पूछ रहा है तो ध्यान दीजिए 112% बराबर 616, तो 100% बराबर क्या होगा, 616 बटा का 112 गुने क्या होगा दोस्तों आपका 100, गुने 100, इसलिए क्योंकि हमें सीपी क्रय मूल्य बताना है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। अब देखिए आप इसको अब कटा सकते हैं, ध्यान दीजिए किससे कटेगा, ये 7 से कटा लीजिए, ध्यान दीजिए सात एकम सात, सात छक्के बयालीस, इसे देखिए सात बटे छप्पन, ध्यान दीजिएगा, उसके बाद से सात बटे छप्पन, इसे देखिए आठ से कटाइए, आठ दूना के सोलह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होता है तो ग्यारह हो जाएगा, दो से इसे कटाएंगे तो दो पच्चे दस पचास, ग्यारह गुने पचास करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, ग्यारह पच्चे पचपन, पांच सौ पचास रुपए। हंड्रेड परसेंट यानी क्रय मूल्य क्या होगा, पांच सौ पचास रुपए होगा। यानी कहने का मतलब है सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, 550 रुपए जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया आप सभी स्टूडेंट सही है। यहाँ पे क्या बोला था प्रश्न को पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। 12% लाभ लेकर अपने घोड़े को 616 रुपए में बेच डाला, यानी कि 112% पे बेचा है 616 में। तो पूछ रहा है क्रय मूल्य मतलब सीपी यानी 100% का मूल्य, तो 100% बराबर क्या होगा, 616 बटा 112 गुने 100, 550 जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। तो क्या होगा दोस्तों, क्रय मूल्य 550 रुपए होगा, ये रुपए में है, ठीक है, रुपए में है, कंफ्यूज ना होइएगा। 550 रुपए यहाँ पे लिख देते हैं। क्या हुआ था दोस्तों, 550 रुपए। ये आपका क्या हो गया आंसर है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 550 आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, धीरे धीरे आप लोगों का लेवल बढ़ रहा है, ठीक है, अच्छे से बस समझिए, डायरेक्ट निकालना सीखिए। अब ये नहीं कि आप लोग निकालेंगे, घटाएंगे, गुना करेंगे, वैसे कंफ्यूज होंगे, ठीक है। देखिए 11 नंबर का क्या है क्वेश्चन है, 11 नंबर का क्वेश्चन है, हाँ ध्यान दीजिएगा, 11 नंबर का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है, आठ हजार रुपए की एक फोन को 25% की हानि पर बेच दिया गया। ध्यान, ध्यान दिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, आठ हजार रुपए की एक फोन को 25% की हानि पर बेच दिया गया, तो फोन का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। कितने परसेंट हानि पर बेच दिया गया, 25% की हानि पे। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यानी आठ हजार रुपए की फोन है दोस्तों, यानी इसका सीपी जो है दोस्तों क्या है, आठ हजार है, 25% हानि पे बेचा गया है। हानि को क्या लिखते हैं दोस्तों बताइएगा, हानि को क्या करते हैं, 100 से घटा के, यानी आठ विक्रय मूल्य निकालने के लिए आप डायरेक्ट क्या करेंगे, 25% घटा के यानी 75% डायरेक्ट निकालेंगे। 8000 का क्या निकालेंगे, 75%। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ज्यादा कुछ नहीं करना है, अच्छे से देखिए। यहाँ पे अब आपको एक बार और समझाते हैं। आठ हजार रुपए की एक फोन को 25% की हानि पर बेच दिया गया, तो फोन का विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य पूछ रहा है मतलब एसपी पूछ रहा है। क्या होगा दोस्तों, डायरेक्ट आप देखिए आठ हजार का क्या करेंगे, 25% हानि मतलब पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट का मतलब पचहत्तर बटा सौ। ये सब आपको क्लियर होगा, परसेंटेज में कराए हुए हैं। बहुत अच्छे, very good, maximum student answer दे रहे हैं। पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, चार से कटेगा दोस्तों, चार दुना के आठ और ये दो जीरो, तो दो हजार गुने तीन करेंगे तो क्या होगा, छह हजार रुपए, ठीक है। विक्रय मूल्य क्या होगा, छह हजार होगा। डायरेक्ट निकालना सीखिए। आठ हजार रुपए की एक फोन को पच्चीस परसेंट हानि पर बेच दिया गया, तो फोन का विक्रय मूल्य क्या होगा, छह हजार रुपए। छह हजार रुपए जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। छह सौ नहीं, छह हजार होगा, ध्यान दीजिएगा। आठ हजार का पचहत्तर परसेंट निकाल दीजिए। हाँ देखिए, मतलब पच्चीस परसेंट हानि का मतलब, हानि को दोस्तों क्या करते हैं, सौ से घटा के लिखते हैं, ध्यान दीजिएगा। हानि को सौ से घटा के लिखेंगे, यानी कि हंड्रेड माइनस पच्चीस, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये पचहत्तर परसेंट। अगर पचहत्तर परसेंट यानी पच्चीस परसेंट ये हानि हो गया तो पचहत्तर परसेंट डायरेक्ट निकालेंगे। अगर यही पच्चीस परसेंट लाभ होता दोस्तों तो क्या करते हैं, हंड्रेड प्लस पच्चीस यानी कि एक सौ पच्चीस परसेंट निकालते, ठीक है, अगर लाभ होता तो। लेकिन हानि को क्या करेंगे, सौ से घटा के लिखेंगे, और लाभ को क्या करेंगे, सौ में जोड़ के लिखेंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। चलिए उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह, ध्यान दीजिए, अच्छे से देखिए, समझिए, तभी समझ में आएगा। एक टीवी को 1800 रुपए में खरीदा गया तथा 30 प्रतिशत की हानि पर बेच, बेचा गया, ठीक है। तो कितने रुपए का हानि हुआ तथा टीवी का विक्रय मूल्य क्या था? क्या पूछा है दोस्तों, एक टीवी को 1800 रुपए में खरीदा गया तथा 30 प्रतिशत की हानि पर बेचा गया, तो कितने रुपए का हानि हुआ तथा टीवी का विक्रय मूल्य क्या था, ठीक है। यहाँ पे देखिए हानि के लिए आपको निकालना पड़ेगा, विक्रय मूल्य आप चाहे तो डायरेक्ट निकाल सकते हैं। ये देखिए अठारह सौ रुपए में खरीदा गया है, ठीक है। सीपी क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, कॉस्ट प्राइस क्या है अठारह सौ, तीस परसेंट की हानि पे बेचा गया है, यानी एसपी इसका क्या है, ध्यान दीजिएगा, एसपी तीस परसेंट की हानि, ध्यान दीजिए। तो आप डायरेक्ट यहाँ पे देखिए, लेकिन ये इसमें यह भी पूछा गया है तो कितने रुपए का हानि हुआ, तीस परसेंट का हानि हो रहा है, तो लॉस के लिए हम क्या करेंगे, अठारह सौ का दोस्तों ध्यान दीजिएगा, और अठारह सौ का क्या करेंगे, अठारह सौ है, हाँ अठारह सौ का क्या करेंगे, तीस परसेंट निकालेंगे। अठारह सौ का क्या करेंगे, तीस परसेंट निकालेंगे। दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, अठारह तिहाई चौवन, पांच सौ चालीस, ठीक है। पांच सौ चालीस रुपए का क्या हुआ, लॉस हुआ। फिर पूछ क्या रहा है दोस्तों हमसे, विक्रय मूल्य पूछ रहा है, तो एसपी क्या होगा दोस्तों, एसपी के लिए आप क्या करेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, 1800 माइनस, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 1800 माइनस 540, ठीक है, 1800 माइनस 540। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए और इसको नोट आप लोग जरूर करिएगा, ठीक है। हाँ तो क्या हो जाएगा, वेरी गुड, बहुत अच्छे, 1260। कितने रुपए का हानि हुआ दोस्तों, हानि 540 का हुआ, ठीक है। विक्रय मूल्य पूछ रहा है तो घटा दीजिए 1800 में से 540, बारह सौ, बारह सौ साठ। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 1260, 540 और 1260 आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ने की जरूरत है। यहाँ पे हम आप लोगों को एकदम basic से सिखा रहे हैं, तो आप लोग सीखिए, मन लगा के अच्छे से तैयारी करिए। कहीं पे भी आपको कंफ्यूजन है, थोड़ा बहुत डाउट भी है, तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं। पूछने के लिए आप लोग स्वतंत्र हैं, ठीक है। फिर भी आपको अगर लगता है कि यहाँ पे नहीं पूछे तो आप लोग दोस्तों सभी स्टूडेंट इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पे SSC MAKER सर्च करिए और वहां पे क्या करिएगा, सभी स्टूडेंट जाके फॉलो कर लीजिए। SSC MAKER का इंस्टाग्राम आईडी आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे SSC MAKER सर्च करिए, फॉलो कर लीजिए। कोई भी क्वेरी है, क्वेश्चन है तो वहां से आप पूछ सकते हैं, और कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होगी तो वहां पे हम अपडेट करेंगे, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट इंस्टाग्राम से जरूर जुड़ जाइए, ठीक है। इसका आंसर हो गया ये, बहुत अच्छे, 1260। अब देखिए ये तो इसमें पूछ दिया था कितने रुपए का हानि हुआ, तो ये बता दिए, ठीक है, ये आपका हो गया। और पूछा था टीवी का विक्रय मूल्य मतलब एसपी 1260, दोनों का आंसर यहाँ पे आ गया। अब देखिए यहाँ पे आपको डायरेक्ट विक्रय मूल्य निकालना होता दोस्तों तो 1800 का क्या करते, 30% की हानि पे बेचा है, डायरेक्ट 1800 का 70% निकालते, ठीक है। डायरेक्ट अगर दोस्तों हमें एसपी निकालना हो तो क्या करते हैं, 1800 का 70%, तो दो जीरो है, दो जीरो कट गया, अठारह सत्ते दोस्तों 126 और ये आपका एक जीरो, ठीक है, 1260 क्या हो जाता, 1260। इससे हम क्या करते, डायरेक्ट क्या निकालते दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हाँ डायरेक्ट हम क्या करते दोस्तों, 1260 निकाल लेते। डायरेक्ट दोस्तों अगर विक्रय मूल्य सिर्फ पूछता तो 1800 का 70% निकालते, क्योंकि यहां 30% हानि, 30% हानि का मतलब 100 माइनस थर्टी यानी कि 70%। ये करते, 30% का लाभ अगर होता तो 100 प्लस 30 130% निकालते, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे और सारा चीज आपको क्लियर होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, धीरे धीरे आप लोग आगे भी बढ़ते रहिए, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे तभी कोर्स कंप्लीट होगा। ध्यान दीजिएगा, आप लोगों को थोड़ा सा समझना होगा, होमवर्क भी करना पड़ेगा, जो हम आप लोगों को डेली करा रहे हैं उसकी आप लोगों को प्रैक्टिस भी करना है। डेली प्रैक्टिस करेंगे तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, अगर जो नहीं तो पीछे की तरफ जाएंगे तो इसमें महीनों नहीं साल लग जाएगा कोर्स कंप्लीट होने में, ठीक है। तो आप लोग अपने तरफ से खूब ज्यादा वर्क करिए, जितना पढ़ा रहे हैं उतना पढ़ के आइए और यहाँ पे फिर उसके बाद आगे पढ़िए, ठीक है। तो क्योंकि हम धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ेंगे, पीछे की तरफ नहीं बढ़ेंगे। ये नहीं पूछिएगा कि सर पहला क्वेश्चन कैसे बताए थे, दूसरा बता दीजिए, सर परसेंटेज का आठवां बता दीजिए, नहीं, ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। आपको आगे बढ़ना है, पीछे वाला आप लोग पढ़ते रहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह देखिए, इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, अच्छे से देखिए। एक किताब को 10% की हानि पर एक सौ पैंतीस रुपए में बेच दिया जाता है, किताब का क्रय मूल्य ज्ञात करें। किताब का क्या बोल रहे हैं, क्रय मूल्य मतलब 100% मूल्य ज्ञात करना है। 10% की हानि पे 135 में बेचा गया है। 10% हानि का मतलब दोस्तों क्या होगा, 10% हानि का मतलब दोस्तों क्या होगा, 90%। ध्यान दीजिएगा, 90% किसके बराबर है दोस्तों, 135, 135 के। तो पूछा क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पूछा हमसे क्या है, किताब का क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब दोस्तों क्या होता है, 100% मूल्य। 100% मूल्य ये क्या होता है दोस्तों, ये आपका सीपी होता है, क्रय मूल्य, ये पूछा है। तो 90% बराबर 135, तो 100% बराबर क्या होगा दोस्तों, 135 बटा का दोस्तों 90 गुने क्या होगा दोस्तों आपका 100।
ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। ध्यान दीजिए, ये जीरो है, ये जीरो, ये जो गुने में सौ होता है ऊपर होता है, ये तो हम आपको बताएँ। नौ से कटेगा, नौ एकम, ध्यान दीजिए, नौ एकम नौ, नौ चार तेरह होता है, चार पांच पैंतालीस हो जाएगा, नौ पच्चीस पैंतालीस, पंद्रह गुने दस करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा बताइएगा, पंद्रह दहा में डेढ़ सौ, एक सौ पचास रुपए, यानी सीपी क्या हो जाएगा एक सौ पचास रुपए। ठीक है, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर आ जाएगा एक सौ पचास। हाँ, कुछ नहीं करना है, 135 का डायरेक्ट ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये 10% हानि है तो यानी कि 90%, 90% बराबर क्या होगा 135। तो आपको बताना था क्या, किताब का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब दोस्तों 100%, ठीक है, यानी सीपी 150 रुपए। ठीक है, ये सारा चीज आपको सीखना पड़ेगा, सीखेंगे तभी आएगा। ध्यान दीजिए यहाँ पे, उम्मीद करते हैं आप लोग सीख रहे होंगे। ध्यान दीजिए, 10% हानि पे बेचा गया है 135 रुपए, यानी 90% बराबर क्या है दोस्तों 135। तो बताना क्या है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब दोस्तों क्या होता है 100%, यही होता है दोस्तों आपका सीपी, कॉस्ट प्राइस, यही क्रय मूल्य है। तो 100% बराबर क्या होगा 135 बटा में चला जाएगा 90, बताना हमें क्या है 100% का, तो गुने क्या होगा दोस्तों 100। जो बताना होता है दोस्तों उसे हमें गुना में लिखना होता है। ठीक है, तो कुछ नहीं करना है, जीरो से जीरो कैंसिल, नौ एकम नौ, नौ, नौ पच्चे पैंतालीस, तो पंद्रह दहा में डेढ़ सौ, ये आंसर हो जाएगा एक सौ पचास रुपए। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहाँ पे अच्छे से आप लोगों को समझा रहे हैं तो समझिए आप सभी स्टूडेंट। ठीक है, यहाँ पे धीरे पढ़ा रहे हैं। ठीक है, कुछ स्टूडेंट को लग रहा है कि सर को नींद लग रहा है, नींद नहीं लग रहा है। यहाँ पे आप लोगों को क्या है ना, सीखने की जरूरत है। हम आप लोगों को सिखा रहे हैं धीरे धीरे, तो स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट सोच रहे हैं कि नींद आ रहा है। ध्यान दीजिए, समझ में आ गया सर जी, वेरी गुड, समझ में सभी स्टूडेंट को आएगा। ठीक है, तो यही कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे तो आगे आप दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जो हम आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, अगर ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहा तो आगे आप क्या करेंगे, बिना पेन उठाए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, ये गारंटी है। ठीक है, तो लेकिन basic चीजें आपको जानना बेहद ही जरूरी है। basic कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आगे हम डायरेक्ट करेंगे। ठीक है, जब हम आप लोगों को डायरेक्ट सिखाएंगे तो उस टाइम पे क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, उस टाइम पे आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट आंसर देंगे, दिमाग में ही कैलकुलेशन करेंगे। और हम आप लोगों को होमवर्क भी दिए थे, ध्यान दीजिएगा, हाँ हम आप लोगों को होमवर्क भी दिए थे। होमवर्क एक बार और आप लोगों को बता देते हैं, ध्यान दीजिए। होमवर्क में आप लोगों को क्या है कि एक से लेके सौ तक गिनती आपको याद होना चाहिए, और दोस्तों एक से लेके बीस तक क्या पहाड़ा यानी टेबल आपको याद होना चाहिए, और एक से लेके दोस्तों बीस तक का क्या दोस्तों स्क्वायर आप लोग वर्ग याद करिएगा। एक का स्क्वायर क्या होता है, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, गुना करके लिख लीजिएगा, याद करिएगा। और दोस्तों एक से लेके बीस तक का क्यूब यानी घन आपको याद होना चाहिए। एक का क्यूब एक, दो का क्यूब आठ, तीन का क्यूब सत्ताईस, ऐसे आप लोग गुना करके जरूर याद कर लीजिएगा। ये होमवर्क के तौर पे है, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। याद करेंगे तो आगे और मजा आएगा, ठीक है। सभी स्टूडेंट याद जरूर करिए। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिएगा, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए फोर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह नंबर का है, अलग लेवल का है, ध्यान दीजिए ये लेवल इसका नेक्स्ट है, ठीक है। नेक्स्ट लेवल हम आपको करा रहे हैं, तीन चार लेवल तक तो सिंपल कराए, आगे से लेवल आपका धीरे धीरे बढ़ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन ये है, किसी वस्तु को बारह सौ रुपए में बेचने पर बीस परसेंट का लाभ होता है, चालीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। देखिए क्वेश्चन समझिए, मैथ के प्रश्न कभी भी सॉल्व करिए या रीजनिंग के प्रश्न सॉल्व करिए या किसी अन्य सब्जेक्ट का आप सॉल्व करिए, प्रश्न को पढ़ के समझने का प्रयास आप लोग जरूर करेंगे। क्या बोला है दोस्तों, किसी वस्तु को बारह सौ रुपए में बेचने पर क्या होता है, बीस परसेंट का लाभ। लाभ मतलब एक सौ बीस परसेंट बराबर है दोस्तों बारह सौ के। तो पूछ रहे हैं चालीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए, मतलब एक सौ चालीस परसेंट बराबर क्या होगा, ठीक है। डायरेक्ट देखिए, डायरेक्ट सभी स्टूडेंट देखिए, डायरेक्ट सीखिए, ध्यान दीजिए। बीस परसेंट का लाभ कब होता है, बारह सौ रुपए में बेचने पे, मतलब एक सौ बीस परसेंट बराबर है दोस्तों किसके, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, एक सौ बीस परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों, बारह सौ रुपए। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, तो कह रहा है चालीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए, मतलब क्या होगा दोस्तों, एक सौ चालीस परसेंट बराबर क्या होगा ये बताना है। एक सौ बीस परसेंट बराबर बारह सौ, तो एक सौ चालीस परसेंट बराबर क्या होगा, बारह सौ बटा का दोस्तों ये एक सौ बीस आ जाएगा। और कितना बताना है दोस्तों, हमें बताना क्या है, एक सौ चालीस परसेंट, तो गुने आपका क्या हो जाएगा एक सौ चालीस, तो एक सौ बीस दहा में बारह सौ, एक सौ बीस से कम एक सौ बीस और ये जीरो दस और चौदह सौ, यानी कि यहाँ पे एक सौ चालीस गुने दस करेंगे तो क्या होगा बताइए, चौदह सौ। वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। कुछ स्टूडेंट का आंसर चौबीस सौ आ रहा है, चौबीस सौ कहां से आ रहा है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिए। बीस परसेंट का लाभ पे क्या हुआ है दोस्तों, बारह सौ रुपए में, ठीक है, यानी बारह सौ रुपए में बेचा है तो बीस परसेंट का लाभ है, तो उसे हम कह दिए एक सौ बीस परसेंट बराबर बारह सौ। कह रहा है चालीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए, तो एक सौ चालीस परसेंट पे बेचेगा, तो एक सौ चालीस परसेंट बराबर क्या होगा, बारह सौ बटा एक सौ बीस गुने एक सौ चालीस, ठीक है, तो क्या हो जाएगा बताइए, दस गुने एक सौ चालीस यानी कि चौदह सौ। वेरी गुड, चौदह सौ जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। चौदह सौ जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे, शानदार, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ।
क्या होगा? 1400 आंसर होगा, ठीक है। ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पे पूछता दोस्तों 1200 रुपए में बेचने पर 20 परसेंट का लाभ होता है, वस्तु का क्रय मूल्य पूछता, सीपी पूछता, तो हम क्या करते दोस्तों? 100 परसेंट का मान बताते। सीपी अगर पूछता तो क्या करते दोस्तों हम 100 परसेंट, यानी 120 परसेंट बराबर 1200, तो 100 परसेंट बराबर क्या होता दोस्तों? 1200 बटा 120 गुने 100। सीपी पूछता तो सीपी क्या निकालते दोस्तों? अगर प्रश्न में पूछता तो 120 परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, ध्यान दीजिएगा 1200 है, ठीक है। तो सीपी मतलब अगर सीपी पूछता क्रय मूल्य तो 100 परसेंट, ये आपका क्या होता दोस्तों? सीपी होता। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, तो ये क्या होता 1200 बटा का दोस्तों ये 120 और कितना हमें निकालना है 100 परसेंट क्रय मूल्य, तो गुने आपका क्या होता 100। ध्यान दीजिए, तो 120 में एक बार में जाएगा ये जीरो, 120 था हमें 1200, 10 गुने 100 यानी क्या हो जाता दोस्तों 1000 रुपए। ये क्या हो जाता सीपी होता। सीपी अगर प्रश्न में हमसे पूछता क्रय मूल्य, हाँ ध्यान दीजिए सीपी पूछता तो ये हो जाता। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, समझिए, समझने का प्रयास करिए, हाँ समझ में आप लोगों को आएगा। यहाँ पे हम आप लोगों को इसलिए धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं ताकि आप लोग सीख सके। जब basic कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तब हम आप लोगों को स्पीड में कराएंगे, ठीक है। तो अच्छे से सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हाँ आप लोगों को याद हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मैक्सिमम स्टूडेंट समझ गए हैं, ठीक है। आगे देखिए, ये देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, डायरेक्ट करिए, डायरेक्ट सीखिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किसी वस्तु को चालीस रुपए में बेचने से बीस परसेंट की हानि होती है, दस परसेंट की हानि उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचा जाना चाहिए? क्या होता है, चार सौ रुपए में बेचते हैं तो बीस परसेंट की हानि होती है। बोल रहा है कि सिर्फ दस परसेंट की हानि हो तो कितने रुपए में बेचेंगे? ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, हानि को क्या करते हैं, सौ से घटा के लिखते हैं। बीस परसेंट की हानि का मतलब क्या होगा दोस्तों, अस्सी परसेंट मूल्य, ठीक है। अस्सी परसेंट किसके बराबर है दोस्तों, चार सौ रुपए। देखिएगा क्या बोला है दोस्तों, क्या बोला है, चार सौ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट की हानि होती है, यानी अस्सी परसेंट बराबर क्या है, चार सौ रुपए है। तो पूछ रहा है दस परसेंट की हानि उठाने के लिए, दस परसेंट हानि का मतलब क्या होगा, ninety percent, hundred minus ten. बीस परसेंट हानि का मतलब दोस्तों क्या होता है, अस्सी परसेंट, ठीक है। ये सीखिए, अस्सी परसेंट बराबर क्या है दोस्तों, चार सौ। तो आपको बताना क्या है, दस परसेंट हानि मतलब नब्बे परसेंट, तो नब्बे परसेंट, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, नब्बे परसेंट बराबर क्या होगा, चार सौ बटा का अस्सी गुने कितना परसेंट का मान बताना है, नब्बे, जितना का बताना है गुने में वो रहेगा, ठीक है। तो यहां पे ध्यान दीजिए, अब आसान हो गया है। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, आठ पच्चे चालीस, ठीक है, कटाना सीखिए, पांच नवा पैंतालीस और ये जीरो है, 450। 450 में बेचेंगे दोस्तों तो क्या होगा, 10% का हानि होगा। अगर दोस्तों इसमें पूछता सीपी, ध्यान दीजिए सीपी मतलब दोस्तों क्रय मूल्य, ध्यान दीजिएगा क्रय मूल्य पूछता तो हम क्या करते दोस्तों, 100% का मान बताते, ठीक है, 100% का। तो यहां पे दिया हुआ है दोस्तों 80%, ध्यान दीजिए 80% क्या है, 400 है, तो 100% यानी कि सीपी क्रय मूल्य क्या होता है, 100%। ये आपका क्या है दोस्तों, सीपी है, ठीक है। तो ये हमें बताना है 100% का, तो 400 बटा क्या होता दोस्तों, 80 गुने क्या करेंगे, 100% यानी सीपी क्रय मूल्य का मान, तो गुने 100, तो ये आठ पच्चे चालीस, पचास गुने, ध्यान दीजिए सॉरी यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका आठ पच्चे चालीस, ये पचास नहीं है पांच है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, तो ये पांच बार में, तो पांच गुने ये आपका देखिए क्या है, आठ पच्चे चालीस, पांच गुने सौ मतलब पांच सौ रुपए। हाँ क्या हो जाता, पांच सौ रुपए हो जाता, पांच गुने सौ है, पांच कटा नहीं है, आठ पच्चे चालीस, ठीक है। क्रय मूल्य पूछता तो ये हम निकाले हैं क्रय मूल्य, ठीक है, लेकिन हमसे ये नहीं पूछा है, दस परसेंट की हानि पूछा है, तो नाइन्टी परसेंट का मान चार सौ पचास। आपका इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो चार सौ पचास होगा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, ठीक है, हाँ बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से। हाँ थोड़ा सा क्लास लंबा हो रहा है लेकिन आ, क्या करना है, आप लोगों को पढ़ना ही है ना, तो आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए पांच सौ रुपए आपका क्रय मूल्य होगा। एक और क्वेश्चन देख लीजिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट जरूर करिएगा सभी स्टूडेंट। एक और क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद हम नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन कराएंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिए। क्वेश्चन ये है, किसी वस्तु को आठ सौ रुपए में बेचने पर पच्चीस परसेंट का हानि होता है, बीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। क्वेश्चन देखिए, आठ सौ रुपए में बेचने पे पच्चीस परसेंट का हानि होता है, बोल रहा है बीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। यानी क्या दिया हुआ है दोस्तों, पच्चीस परसेंट की हानि होता है। पच्चीस परसेंट हानि का मतलब दोस्तों क्या होगा, पचहत्तर परसेंट, ठीक है, सौ में से पच्चीस घटाएंगे तो पचहत्तर परसेंट। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, पचहत्तर परसेंट का मान क्या दिया हुआ है दोस्तों, आठ सौ रुपए। पचहत्तर परसेंट बराबर है आठ सौ। तो पूछ रहा है बीस परसेंट का लाभ, बीस परसेंट लाभ का मतलब ध्यान दीजिए यहां पे लाभ कह रहा है ना, तो एक सौ बीस परसेंट का मान बताना है, ठीक है। यहां पे हानि बोल रहा था ना, तो हानि को क्या करते हैं, सौ से घटा के लिखते हैं, लाभ को सौ में जोड़ के लिखते हैं। तो हमें बताना क्या है दोस्तों, एक सौ बीस परसेंट का मान बताना है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है दोस्तों, आठ सौ बटा का क्या होगा, पचहत्तर गुने आपका क्या होगा, ध्यान दीजिए किस किसका मान बताना है, एक सौ बीस परसेंट यानी बीस परसेंट लाभ, तो गुने आपका एक सौ बीस होगा, ठीक है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान ज्यादा कुछ नहीं, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पांच से देखिए पांच से सोलह पचासी एक सौ साठ, सोलह बटे एक सौ अट्ठाईस, ध्यान दीजिए, कुछ स्टूडेंट को गुणा भी नहीं आ रहा है। सोलह अट्ठे देखिए क्या होगा। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, बारह सौ अस्सी रुपए, वन टू एट जीरो, हाँ वन टू एट जीरो, बारह सौ अस्सी रुपए होगा वस्तु का क्या दोस्तों, जब बीस परसेंट लाभ पे। अगर दोस्तों हमसे क्रय मूल्य सीपी पूछता, ठीक है, यानी हमसे क्रय मूल्य पूछता, ध्यान दीजिएगा सीपी, यानी सीपी तो लिख दिए हैं, तो हम क्या बताते दोस्तों, हंड्रेड परसेंट का मूल्य, क्रय मूल्य या सीपी बोल सकते हैं, तो हंड्रेड परसेंट। यहाँ पे किसी भी मूल्य पे आप दोस्तों क्रय मूल्य निकाल सकते थे, ठीक है। पचहत्तर परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, आठ सौ रुपए, ठीक है। तो सीपी मतलब दोस्तों क्रय मूल्य क्या होता है, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। ये आपका क्या होता है, सीपी क्रय मूल्य, हंड्रेड परसेंट बराबर आपका क्या होता है दोस्तों बताइएगा, आठ सौ रुपए। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आठ सौ बटा का दोस्तों क्या होता है, पचहत्तर गुने कितना, सौ परसेंट, ठीक है। इसे आप सॉल्व कर लेते तो क्या आ जाता दोस्तों, सीपी आ जाता। हाँ बहुत अच्छे, इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, सीपी आ जाएगा। सीपी आप लोग निकाल लीजिएगा, लेकिन प्रश्न में हमसे क्या पूछा था, बीस परसेंट लाभ के लिए, तो ये आपका क्या हो जाता आंसर, ठीक है, बारह सौ अस्सी, एक हजार दो सौ अस्सी। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगी होगी, सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। किसी क्वेश्चन में डाउट है तो नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों आप लोगों की बहुत ज्यादा डिमांड रहती है, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करके ये पूछते हैं कि सर Maths basic से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर कहीं पे भी क्लासेस नहीं होती है, अगर आप चला रहे हैं तो कोई बैच है तो बता दीजिए। तो आप लोगों की इस डिमांड को पूरा करने के लिए Maths का हम लोग एक मास्टर बैच लेके आए हैं। इसमें आप लोगों के लिए Maths की जो क्लासेज हैं एकदम basic से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर चली हुई है। ये कमजोर छात्रों के लिए रामबाण बैच है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप SSC GD, UP police constable, railway, UP TET, C TET, KVS या अन्य कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बैच से जुड़ के पढ़ सकते हैं math को। Math को जब आप एक बार पढ़ लेंगे तो फिर आपको math में टेंशन लेने की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें math आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाया गया है, बहुत ही शानदार तरीके से पढ़ाया गया है। आप बहुत ही अच्छे तरीके से चीजों को समझेंगे, कभी भी आपको थोड़ी सी भी इसमें डाउट नहीं होने वाली है। Math के सारे आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। तो इस बैच को आपको ज्वाइन कैसे करना है, सबसे बड़ी बात यह आती है। तो ज्वाइन करने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, SSC MAKER का ऐप Download कर सकते हैं। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। आप चाहे तो प्ले स्टोर पे जा सकते हैं, प्ले स्टोर पे जाके टाइप करिए SSC MAKER और ऐप को Download कर लीजिए। ऐप पे इस बैच को ज्वाइन कर लीजिएगा। सभी के सभी स्टूडेंट, बैच की जो फी है, फी बहुत ही कम रखी गई है। आप सभी को पता है कि SSC MAKER पे जो क्लास चलती है या Exam Finisher पे जो क्लास चलती है और जो बैचें चलती है उनकी फी कम ही होती है। तो आप लोगों के लिए ये ऑफर प्राइस है मात्र दो सौ और ये ऑफर प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है, लिमिटेड स्टूडेंट के लिए। तो आप सभी स्टूडेंट इस बैच से जुड़ जाएंगे तो मैथ की आपकी पूरी की पूरी टेंशन खत्म हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट इस बैच से जरूर जुड़ेंगे और आने वाले टाइम में बहुत ही जल्द आप लोग सफल भी होंगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।